सुम्बार को गयाजिले की बोध गयाद थाना छे प्रिक्ये गाभा पंचायत की सलालपूर गौ के समेब सीएटपी संचालक राशित खां से हत्यार बन अपरादियों में गुली मार्क कर उनकी हत्या कर दी सीएटपी संचालक की पास रहे करीब पांस लाक रुपे भी अपरादी लूट कर तरा हो गये तो गटना की गुरूर में मंदलवार को कल्यादपोर बजार पूरी तरह बंद रहा वहीं दुकंदारों ने अपरादियों को जल से जल गया अफ्तार करने की मान की वही सीएटपी संचालक राशितखा की हत्या पर बोध गया की रावित विदायक कुमार्स वजीत ने अपरादियों को चेतावनी देते हुए कहा है कि अपरादी अपराद करना बंद करें नहीं तो उसी तरह की घटना अपरादियों के साथ भी की जाएगी विदायक कुमार्स वजीत ने कहा कि बिहार में जिस तरह से अपराद में विर्दी हुई है उससे साबित हो गया है कि कोई विव्यक्ती बिहार में सुरक्षित नहीं कुमाज विजित ने कहा कि बिहार में लगबग 400 पुलिस दिर्शक को सस्पिर्ट कर लाइन हाजिर किया गया लेकिन बिहार में कोई काविल पुलिस अधिकारी नहीं आजर गिदायक लेका कि बिधान सभा से इस घटना में बिहार के साथ साथ तमान घटनाओं को भी उठाय जाएगा अजिस तरह से पूरे बिहार में अपराधी घटना की बृधी हुई है हम इसकी घोर निल्ला करते हैं और बिहार की नाम जिस तरह से बदनाम हो रही है वह जो है अब प्रूफ हो गया है कि बिहार में कोई देखती सुरचित नहीं है और गया जिला की बात अगर मैं करता हूँ तो मैं अपने राजनीत जीवन में इसके पहले कभी इस तरह की इतनी बड़ी अपराधी घटना नहीं देखी लगातार जीस तरह से घटना की ब्रिधी हो रही है और सबसे बड़ी बात है कि जो सिस्टम है हमारा ये पुन रूप से फेल हो गया है जो बरी अधिकारी होते हैं वो ऑफिस में बैठ करके और अपनी फाइल की निप्टारा करते हैं और जो थाना होते हैं वह जो हैं दारू पकड़ने में लगे रहते हैं मेरा कहना है कि अपराध पे नियंतरन कैसे हो और लोग कैसे सुरज़चीत रहें ये बरी अधिकारी को मोनेटरिंग करनी चाहिए यह सरकार का पता नहीं कौन सा इनकी जो है बिद्वानता है कि चार सो इस्पेक्टरों को इन्होंने लाइन हाजित कर दिया सच्छम अधिकारी नहीं है थाना चलाने जल्द से जल्द चाहे अपराधी किसी भी उहदे पे हो कितनी बड़ी सातिर अपराधी क्यों नहीं हो जल्द से जल्द पकड़ा जाए हम यही मांग करते हैं स्थानिय परसासन से और मैं कल निश्चित तोर परियास करूँगा कि मैं मानिय मुखमंतरी को आवेदन दू बिहार के डीजीपी को पावेदन देंगे और जो है स्थानिय परसासन से मैं लगतार बोड़ी से बात कर रहा हूं थाना से भी मैं बात कर रहा हूं कि अपराधी कैसे पकड़ा जाया और हम इस तरह की जगन अपराध कि हम घोर निंदा करते हैं अधियों से अपील करता हूं कि आप अपनी रास्त मरंद्यादर ने बताया कि बद्वावा कर्यादपुर में ऐसी घटना पहली बार घटी है उने कहा कि इसका मुक कारण पुलिस परशाशन की सही तरीके से मौटिंग नहीं करना है उन्हें कहा कि अगर समय पर पुलिस चेकिंग अभ्यान चलाती तो अपराध्यों में भैब जो कर्यादपुर के हलात है और जो अपराध बढ़ रहे हैं इसको आप किस नजरिये से देखते हैं यहां कौंसी अधिकारियों का चुक होती है कि जो जाता है कि अगर श्रोड में मौनिटरिंग कभी-कभी चेकिंग लगे तो हमको लगता है कि आप राधी भी डरता है कि परशासनिक प्रशासनिक पिट्रोलिंग बिल्कुल सुने हैं परसासनिक यहां कहीं कुछ नहीं वर्शासनिक परशासनिक परशाचन कहां है थाना कि भंध स्था करी द्रह भी में मड़रों रहा कोजिव रहा है हुआ है कि जाति है